हेलो फ्रेंड्स मैं हूँ राच्छरी और मेरे चैनल क्रोशे जेमिनी में आप सभी का स्वागत है आज हम फैंसी हेड़ बैंड कैसे बनाते हैं ये देखेंगे ये एक बहुती सुन्दर पैटर्न है और ये हेड़ बैंड बहुत अच्छा दिखता है तो चलिए शुरू करते हैं इसके लिए मैंने मीडियम ठिकनेस का गोल्डन धागा लिया है हम वुल भी ले सकते हैं क्रोशे का 3.50 mm का हुक लिया है और केंची ली है हेड़ बैंड के लिए सबसे पहले हम इस गोल्डन धागे से स्लिपनॉट बनाएंगे अब हम सत्रा चेन बनाएंगे एक, दो इस हेड़ बैंड पैटन में सत्रा चेन बनाने के बाद हम जाली का पैटन बनाएंगे तो इसके लिए हम हुक से पाँचवी चेन में स्लिप स्टिज बनाएंगे तो ये एक, दो, तीन, चार और ये पाँच इस पाँचवी चेन में हम स्लिप स्टिज बनाएंगे तो ये हमारी पहली जाली बन गई अब इसके बाद हम चार चेन बनाएंगे एक, दो, तीन और ये चार अब यहाँ पर हम नीचे दो चेन छोड़ देंगे और तीसरी चेन में फिर से स्लिप स्टिच बनाएंगे तो यहाँ पर ये दूसरी जाली भी तयार हो गई है अब इसके बाद हम इसी पैटन को रिपीट करेंगे चार चेन बनाएंगे नीचे दो चेन छोड़ देंगे एक और ये दो और इसके बाद की चेन में हम स्लिप स्टिच बनाएंगे इस हेट बैंड का पैटन बहुत ही सिम्पल है हमें इसी पैटन को इस पूरे हेट बैंड में रिपीट करना है चार चेन बनाने के बाद नीचे की दो चेन छोड़ देंगे और इसके बाद की चेन में हम एक स्लिप स्टिच बनाएंगे तो यहाँ पर यह चौथी जाली भी तयार हो गई है अब फिर से हम चार चेन बनाएंगे और यहाँ अब हमारे पास यह तीन चेन बज़ गई है तो यह पहली दो चेन छोड़ देंगे और सबसे last की chain में फिर से एक और बार slip stitch बनाएंगे तो यहाँ पर यह हमारी पांचवी जाली भी तयार हो गई है अब इसके बाद हम turn करेंगे और चार chain बनाएंगे एक, दो, तीन और यह चार अब हम यह जो हमने इसके पहले की line में एक जाली बनाई है तो यहाँ इस चार chain की space में हम slip stitch करते हुए इस second line की चार की chain को join करेंगे अब इसके बाद हम फिर से चार chain बनाएंगे हमें इसी pattern ko repeat करते रहना है अब यह जो अगली चार chain की space है यहाँ पर slip stitch करेंगे और इस दूसरी चार की chain को join करेंगे अब फिर से हम 4 chain बनाएंगे और ये जो अगली 4 chain की space है यहाँ पर slip stitch करते हुए join करेंगे अब इसी तरह से हम फिर से 4 chain बनाएंगे तो ये 1, 2, 3 और ये 4 अब फिर से हम अगली 4 chain की space में slip stitch करते हुए इसे join करेंगे अब हम फिर से 4 chain बनाएंगे 1, 2, 3 और ये 4 अब यहाँ पर ये जो सबसे last की 4 chain की space है इसमें हम slip stitch करते हुए इस 4 की chain को join कर लेंगे तो यहाँ पर ये हमारी दूसरी line भी complete हो गई है अब फिर से हम 4 chain बनाएंगे और turn करेंगे अब ये जो अगली जाली है इसमें हम फिर से slip stitch बनाते हुए इस 4 की chain को join करेंगे अब फिर से हम 4 chain बनाएंगे और इसी pattern को हम इस 3rd line में भी repeat करेंगे अब फिर से 4 chain और ये जो अगली 4 chain की जाली है यहाँ पर slip stitch करते हुए इसे join करेंगे फिर से 4 chain और ये अगली जाली में slip stitch करते हुए इस 4 की chain को join करेंगे अब हम फिर से एक और बार 4 chain बनाएंगे और ये जो last की जाली है इसमें slip stitch बनाते हुए इस 3rd line को complete कर लेंगे तो यहाँ पर हम ये देख सकते हैं कि हमारा ये जालीदार design तयार हो रहा है यहाँ पर हम इसी pattern को हर लाइन में repeat करेंगे और total 19 inches की लंबाई आने तक इस pattern को बनाएंगे headband की length हम सिर के circumference की length से 1 inch कम ही रखेंगे क्योंकि headband लगाने के बाद खिचता है और ये 1 inch तक stretch हो जाता है मैंने 19 inch की लंबाई पूरी होने तक इस pattern को complete कर लिया है अब यहाँ last line के लिए सबसे पहले हम एक chain बनाएंगे और ये जो 4 chain की space है यहाँ पर 3 single crochet stitch बनाएंगे क्योंकि अब इस line के बाद हम दोनों sides को join करेंगे तो यहाँ पर हम हर 4 chain की space में 3-3 single crochet stitch बना लेंगे और लास्ट में ये एक दो और ये तीसरा single crochet बना लेंगे ये इस तरह से अब इसके बाद हम ये जो दोनों sides हैं इन्हें single crochet बनाते हुए जोड़ लेंगे हम सुई धागे से भी इन्हें सिल सकते हैं यहाँ पर अब हम दोनों sides की stitches को मिलाते हुए single crochet stitch बनाएंगे तो यहाँ ये इस तरह से single crochet बनाएंगे इस तरह से मैंने दोनो sides को सिल लिया है और हमारा headband तयार है यह बहुत सुन्दर दिख रहा है हम इसे plane भी पहन सकते हैं या फिर इसे और सजाने के लिए हम कोई button flower या bow भी लगा सकते हैं हम इस headband के लिए crochet का button बनाएंगे बटन के लिए मैंने brown color का embroidery thread लिया है हम कोई भी धागा ले सकते हैं और crochet का 2.50 mm का hook लिया है तो यहाँ पर सबसे पहले हम अब इस brown धागे से slip knot बनाएंगे अब हम 5 chain बनाएंगे एक दो तीन चार और यह पांच अब यह जो पहली और पांचवी chain है इन्हें हम slip stitch करते हुए जॉइन कर लेंगे अब इसके बाद हम 4 chain बनाएंगे हम यहाँ पर circle बना रहे हैं और इस circle में हम treble crochet stitch का यूज कर रहे हैं तो treble crochet के लिए हम सबसे पहले 4 chain बनाएंगे अब हम धागे को 2 बार hook पर लेंगे और यह जो रिंग है इसमें हम total 22 treble crochet stitch बनाएंगे मैंने first round complete कर लिया है और इसमें मैंने total 22 treble crochet stitch बनाएंगे second round में हम हर stitch में 2 double crochet stitch बनाएंगे यहाँ पर यह 3 chain मिलाकर पहला double crochet बन गया है अब हम इसी stitch में दूसरा double crochet stitch बनाएंगे पहले round में हमने total 22 treble crochet stitch बनाएंगे तो यहाँ पर अब इस दूसरे round में हम total 44 double crochet stitch बनाएंगे मैंने second round complete कर लिया है और हमारा यह button circle या flower हम इसे जो भी कहना चाहें यह तयार है अब हम इसे headband पर sill लेंगे हमारा headband तयार है बटन लगाने के बाद यह और भी अच्छा दिख रहा है हम इसे छोटे या बड़े किसी भी size में बना सकते हैं यह एक बहुत ही जल्दी बनने वाला project है मैंने इस headband को लगभग एक घंटे में पूरा किया है